स्वागत है आप सबका हमारे यूट्यूब चनल आज एक त्रीट ट्राइब रिली में अभी तक हम लोग कॉंटिन्यूटी की कुछ लास्ट वीडियो में कुछ लिग्लिप्ते इनल में मॉद्लिस में सब्सक्राइब अज robbed करेंगे पूरे वीडियो करें तो आज स्टार्ट करते हैं और पहले मिने आपसे बताया था कि अगर हमारे चैनल पर नए आ रहे हैं तो हमारे चैनल सब्स्राइब कर लिजए और अपने क्लासमेट का सेयर करिए ताकि उनको भी फायदा मिल सके इस वीडियो का अपके जितने भी क्लासमेट से अगर आप 12 में पढ़े रहे हैं चलती हैं आप अपको अप दोनों को सब्सक्राइब में आटा होगा एंड आप लोग उनके अपनी दोस्तों के साथ सेयर करिए ताकि ज्यादा सेयर करिए ताकि हमारा वीडियो जिस एम को लेकर हम बना रहे हैं वीडियों हमारा वह एम कंप्लीट और हमारा एम सिर्फ यहां पे इन सिसन का बनाने का ये हैं कि आपको लॉक्डाउन में जो आप लोग जो फशे हुए हैं, जो आप लोग स्कूल नहीं जोईन कर पारे हैं, क्योंकि तरकार आप देखा होगा, कि सरकार हरे स्कूल से बोल रही हैं कि आप live classes दीजिए, its means की classes गुल मिलाकर उनके हिसाप से अभी भी चल रही है इसका आगर सही तरीके सोचे तो इसका मतलब यह होता है कि आपकी जो पढ़ाई है सरकार के हिसाप से चल रही है मतलब आपके जो exams है बहुत कम chances है कि उनकी date आगे पीछे हो कुछ गए हैं तो इक्झामस अपने पुराने समय पे ही होंगे मतलब सवरी मार्ज के मंत में ही होंगे क्झ सब्सक्राइब करनी हैं इप bang अप्रेडियों मन्त पूरा बीर चुका होगा दो दो महिने का लॉस होगा आपका और दो महिने का लॉस आपको कम्प्लीट करना है और इसलिए हम लोग यह लाइव जो आलाइन लाइन क्लासिस का सिसन ला रहे हैं ताकि आप लोग की पढ़ाई में कोई भी प्रॉब्ल्म ना आए आप लोगों से कि आप लोग करते रहे हैं टाइम मत करीए तने अच्छी पॉर्चुनिटिए में अच्छी तो नहीं कह सकते बट्ट suasan लाइन आप के पास जैसे मैंने भी बताया कि हम लोग अभी ट्रिग्णोमेटिकल फंक्शन के साथ मैंने एक और चीज़ देखी कि ट्रिग्णोमेटिकल फंक्शन के साथ कुछ ऐसे questions है जिनमें हमें constants की value find out करनी होती है जो constants दिये होते हैं किसी function में और बता जाता कि यह function continuous है और इन constants की value find out करनी है जैसे कि एक question है कि fx is defined fx is a defined function मतलब जो fx है वो एक defined function है और जो define क्या हो गया है fx is equal to 3ax plus b when if x greater than 1 और 11 fx की value 11 है जब x is equal to 1 है और fx की value ही 5ax minus 2b है जब x less than 1 है तो हमें और बताएगा है कि this is continuous function और यह बताएगा है कि यह continuous function at x is equal to 1 पर यानि x की value जब 1 रखेंगे तो वहाँ पर यह continuous function है तब हमें x a और b की value sign out करनी तो आज हम trigonometrical function तो पहले बाद में पढ़ेंगे पहले इन्हें पढ़ेंगे और फिर trigonometrical function के साथ ही constant की value find out करना सीखेंगे और यह पूरा आज का session complete करेंगे तो इसके लिए सबसे पहले क्या करना होता है हमें ऐसे question को solve करने के लिए सबसे पहले हमें left hand limit right सबसे पहले क्या करेंगे left hand limit लेंगे वैसे जैसे इमने continuity का एक formula दाया था कि left hand limit is equals to right hand limit is equals to given value of fx अगर यह तीनों बराबर है तो जो function है वो continuous होता है ठीक है अब इसी function के लिए अगर हम इन तीनों को solve कर ले है सबसे पहले हमें क्या करना होगा left hand limit और left hand limit मिलेगी कहां से हमें जब x less than 1 होगा तो यहां से हमें left hand limit मिलेगी solve करते हैं तो limit x stands to a minus और function कितना है आपका 5ax minus 2b अब यहां पर हम directly limit रखेंगे कोई फायदा नहीं है 0,7,2,3 करने का तो यहां पर रखेंगे 5a into 1-2b तो बजाएगा 5a-2b यह हो गया आपका left hand limit अब इसी तरह right hand limit find out करेंगे राइट hand limit करने के लिए क्या करेंगे कि उसी तरह left hand limit भी find out करेंगे और limit लेंगे limit x tends to a plus और क्या करेंगे यहां से अब राइट hand limit के लिए x greater than 1 वाला लेंगे तो यह function लेंगे और यह कितना हो जाएगा 3a x plus b यहां पर भी value रखेंगे तो यह हो जाएगा 3a और x value 1 रखेंगे plus b यहनि कि हो जाएगा 3a plus b आप देखो f अगर हम 1 find out करेंगे तो वो कितना है f1 है 11 अब continuity के लिए अगर कोई function continuous है if fx is continuous it's continuous मैंने पहले ही बताया था at x is equals to 1 x is equals to 1 पर यह continuous है तो क्या होगा left hand limit is equals to f1 होगा यहनि कि कितना 5a minus 2b is equals to 11 और इसी तरह जो right hand limit is equals to f1 होगा right hand limit is equals to f1 तो वो भी यहनि कि 3a plus b is equals to 11 यह equation आपको first है और यह second है अब आप इन दोने equation को solve करेंगे तो 5a minus 2b is equals to 11 और कितना है 3a plus b is equals to 11 अब इसमें हम 2 से multiply करा देंगे तो यह आपका function बनेगा 5a minus 2b is equals to 11 और यह हो जाएगा 3a plus 2b is equals to किता हो जाएगा 22 sorry यहाँ पर 6 होगा और 6 अब यहाँ पर सब्सक्राइक हो जाएगा आपका यह हो जाएगा आपका 11a is equals to 33 यही आपके रिक्वाइड एंसर होंगे तो आप इस question को नोट कर लें पॉस करके वीडियो कर चाहें तो यह पूरा solution आप फिर से देख सकते हैं इस question को यहाँ से सब्सक्राइब होके यहाँ पर यह इसा पूरा question क्रिताम होता है आपका so next question पिछलते हैं so अब हम नेक्स्क्राइब करेंगे फिफ्ट नंबर जो कि मैंने ट्रिमेटिकल फंक्शन से है यहाँ पर दिया हुआ है if fx is equal to function में दिया है sin 3x upon x when x does not equal to 0 और fx की value भी 1 है when x is equal to 0 find whether fx is continuous at x और हमें यहाँ पर चेक करना है कि क्या जो fx है वो continuous at x is equal to 0 पर सब्सक्राइब करेंगे तो आपको कुछ जो कुछ basic formulas है और उनकी लिंक आपको description box में मिल जाएगी तो आप वहां से कुछ basic formulas देख सकते हैं मैं description box में लिंक को दूँँगा उस लिंक पर आप google photos की एक link होगी और Google Drive की लिंक होगी आप वहां से उस link पर जैसे क्लिक करेंगे तो वहां से एक आपको एक फाइल खुलेगी जिसमें लिमिट के कहारे questions सारे formulas मिलेंगे साइन के लिए formula होता है limit x tends to 0 है अगर limit x tends to 0 है और sin theta upon sin x upon x है इसकी value 1 होती है इसी का हम use करेंगे इस question को solve करते हैं और copy पर आते हैं solution लिखते हैं इसका सबसे पहले हम right hand limit निकालेंगे अब यहां पर देखिए आप कि इसी question को देखिए कि जहां से देखो यहां पर x does not equals to 0 है x does not equals to 0 है मतलब हमें यहां से ही right hand limit और left hand limit निकलेंगे और जो आपको f 0 निकलेगा वो यहां से मिलेगा तो सबसे पहले हम right hand limit निकालें right hand limit right hand limit के लिए solve करेंगे इस question को तो सबसे पहले right hand limit के लिए क्या करेंगे limit x tends to क्योंकि यह 0 पर continuous है तो हमें जहां पर 0 लेंगे और 0 प्लस और क्या करेंगे sin 3x upon x यहीं दिया हुआ है sin 3x upon x अब देखो वहां यह हमने पढ़ा था formula sin x upon x is equals to 1 अब जानी कि जो x की value है दोनों उपर नीचे बराबर होनी चाहिए ठीक है यहाँ पर x है यहाँ पर कितना है यहाँ पर x है यहाँ पर x है और यहाँ पर x है तो यहाँ पर 3x होना चाहिए है यानि कि हम इसे अगर 3 से divide कर दें और 3 से multiply भी करना पड़ेगा limit की properties constant बाहर कर सकते है तो 3 limit x tends to 0 sin 3x upon 3x यहाँ से अगर हम limit रख देंगे तो यह हो जाएगा 3 इसकी value कितनी होती है 1 तो 3 into 1 यानि कि 3 यानि कि हमें right hand limit कितनी मिली 3 मिली इसी तरह same हम जब left hand limit लेंगे निकालेंगे तो वह भी आएगी 3 आप इसी तरह solve कर लेंगे तो वह भी 3 आएगी इसी property का use करके sin 3x sin x upon x is equals to 1 की ठीक है और यहाँ पर f 0 find out करेंगे तो कितना होका वह already given है यहाँ पर f 0 is equals to 1 given है यानि कि यह 1 given है अब देखिए क्या left hand limit is equals to right hand limit but does not equals to f 0 यानि कि यह जो function है आप देखो function is not continuous या अंकॉंट डिस्कॉंटिनिवस है है अपर डिस्कॉंटिनुटी को सो कर रहे है नौट कॉंटिनुवस यह डिस्कॉंटिनुवस तो function क्या है डिस्कॉंटिनुवस function है next question पर चलते हैं अब सात्मा question देखेंगे एक नया question सात्मा question कि है let f x is equals to 1-cos x upon x square when x is equals to 0 और 1 है when x is equals to 0 अब इस problem कैसे solve करेंगे सो सबसे पहले देखें कि यहां पर हमें cos x का formula नहीं पता है कि cos x की limit क्या करेंगे यहां पर x is equals to 0 पर ही हमें प्रूफ करना है मतलब सबसे पहले हम इसे solve करने के लिए क्या करना है solution है इसका सबसे पहले right hand limit लेंगे अब इसे question पर फिर से आते हैं और देखते है right hand limit मिले ही कहा से देखो यहां पर x does not equals to 0 है मतलब x की value यह तो 0 से छोटी हो सकती है तो बड़ी हो सकती है बड़ी होगी तो क्या होगा x की value यहां पर right hand limit लेंगे छोटी है तो left hand limit सबसे पहले right hand limit लेंगे और यह क्या होगा पर x greater than 0 पर limit x tends to 0 और कितना होगा 1 minus cos x upon x square और solve करेंगे इसे तो जहां पर देखो cos की 1 half angle पर formula रख देंगे cos का half angle formula की ओता है cos x जो equals to 1 minus 2 sin square x by 2 upon यहां पर इसकी value रख देंगे तो यहां पर limit x tends to 0 हो जाएगा 1 minus 1 minus minus plus 2 sin square x by 2 upon x square यहां से 1 plus और cancel हो जाएगा यहां से 2 constant है इसे बाहर कर लेते हैं इसे बाहर कर लेते हैं डिवाइड में कर लेते हैं डिवाइड कर देते हैं ठीक है लेकिन इसे जहां पर देखी यहां पर x by 2 का whole square होना चाहिए यहां पर सिर्फ x square by 2 है तो यहनी हमें यहां पर 4 करना है तब यहां पर यहां पर यहां पर 2 से multiplication और 2 से divide कर देंगे तो क्या करेंगे limit x tends to 0 1 by 2 into sin square x by 2 upon x by 2 का whole of square and then इसकी आप देखो यहां ते क्या करेंगे constant है 1 by 2 से बाहर कर लेंगे constant को यहनि कि 1 by 2 बाहर आ जाएगा आपका और limit x tends to 0 और sin square x by 2 upon x by 2 का whole of square और इसकी value हमने अभी पढ़ी थी कि जब theta की value और यह नीचे divide जो होता है यह दोनों अगर बराबर होती है जब यह value और यह बराबर होती है आपस में तो जो LHL इसी तरह का same as same as जो LHL होगा आपका यहनि left hand limit होगी यहनि बाहर पकुष की सीमा होगी वो भी 1 by 2 ही मिलेगी solve करने पर और यहाँ पर F0 कितना मिला है हमें यहाँ पर दिया हुआ F0 is equals to 1 अब देखें यहाँ पर right hand limit left hand limit और F0 बराबर नहीं है right hand left hand limit is equals to right hand limit but does not equals to F0 अता जो discontinuous function कैसा function है एक discontinuous function है 26th number question करने जा रहे हैं जिसमें दिया हो determine the value of ABC for which the function fx is equals to is continuous at x is equals to 0 यहाँ पर function दिया हुआ है आप इस question को note करेंगे copy में सबसे पहले और हमें इसमें देखना है कि x is equals to 0 पर यह function continuous है यह proof करना है proof sorry है यह यह पता है हमें क्योंकि determine the value यहाँ पर हमें क्या करना है ABC की value find out करने मतलब ABC का मान गयात करना है इसमें हम क्या करेंगे इसमें भी सेम वैसे ही left hand limit right hand limit लेक्ष यहां से left hand limit लेक्ष यहां से f0 मिलेगा अगरे तिनों बराबर करें रखें फिर तिनों को बराबर कर देंगा और हमें यहां से फिर से वही चीज मिल जाएगी तो इससे solve करते हैं कि इसे कुछ को सोल्यूशन लुखते हैं कि पर एक बार फिर से देखते हैं क्या है Fx is equal to sine a plus 1 into x किया है fx is equal, सबसे पहले रight hand limit लेते हैं राइठ लिमिट के लिए क्या करेंगे राइठ लिमिट लेने के लिए हमें यहां पर X greater than 0 चाहिए तो यहां सेंबलेंगे है राइठ लिमिट तो कितना हुझा है कि एक संडर्वोड कि यह संडर्वोड एक स्थे फ्री और एक स्थे पावर 3 by 2 यह है आपका थोड़ा सा राइटिक में दिगंदी है मैंने question दिखा है अब f x equals to limit लेंगे limit x tends to 0 plus लेंगे यहाँ पर और यही function रख देंगे तो x plus b x square minus and root x upon b की पावर x into 3 by b into x की power 3 by 2 अब ऐसे कोई problem साथ ती सबसे पहले हम क्या करेंगे इसके जो conjugate होता है conjugate जो होता उसके multiply और division करा देते हैं इससे multiply और division कराएंगे तो क्या हो जाएगा limit x tends to 0 ही रहेगी इसका conjugate से गुणा कराएंगे कि इसका conjugate कितना होगा यहां पर plus लग जाएगा बस खाली conjugate जो होगा तो हम directly गुणा कराते हैं तो यह कितना हो जाएगा x conjugate में से गुणा कराना और संयुग्मी इसका संयुग्मी होगा x plus bx square अंडर्वुड में और minus minus जहां पर है वहाँ पर plus हो जाएगा और अंडर्वुड x हो जाएगा यह इसका conjugate होगा ठीक है यह क्या होगा conjugate जाइसे संयुग्मी बोलते हैं संयुग्मी इससे गुणा करा देंगे तो यह हो जाएगा x plus bx square माइनस अंडर्वुड अंडर्वुड रन क्या अंडर्वुड अंडर्वुड प्लस सरी माइनस यह हो जाएगा अपान b into x की पावर 3 by 2 into कितना हो जाएगा यहां से यह इसक प्लस bx square प्लस अंडर्वुड x ठीक है अब इसके दो यह प्लस का x और यह प्लस का x और यह माइनस का x अंडर्वुड अउट हो जाएगा उपर से bx square तो limit बचेगा कितना limit x tends to 0 यहां से bx square अपान b x की पावर 3 by 2 अब यहां पर देखिए यहां से हम क्या कर सकते हैं कि यहां पर underwood x common कर लेंगे तो यहां पर x की पावर एनी 1 by 2 common करेंगे बचेगा कितना आपके पास यहां पर बचेगा underwood 1 plus b x और प्लस 1 यहां से देखिए यहां पर 1 by 2 है और यह 3 by 2 आपस में जोड़ जाएंगे और यह x square कहां से लाउट कर देगा भी भी कहां से लाउट हो जाएगा मतलब बचेगा limit x tends to 0 यहां से बचेगा 1 upon underwood 1 plus b x plus 1 यहां पर बचेगा आप limit पूट कर देंगे तो यह 1 upon 1 plus 0 हो जाएगा 0 हो जाएगा और प्लस 1 हो जाएगा यही कितना बचा 1 by 2 यही कि हमारा right hand limit कितना है यह 1 by 2 अब हम इस question को solve करेंगे left hand limit के लिए तो LHL के लिए solve करेंगे तो LHL देखिए यहां से question पर देखते हैं LHL कहां से मिलेगा हमें LHC इससे मिलेगा sin a x a plus 1 x plus sin x upon x से x less than 0 है यहां पर है तो क्या है function आपका यहां पर डिरेक्टली लिमिट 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 एक्स टेंस टू जीरो माइनस साइन इन्टू इंटू x साइन इंटू x प्लस साइन इंटू x साइन एक्स उ आपाऑन एक्स यहां सौ अभी इस के बार इस लेक्या करते हैं विस्टोड़ा सा तोड़ देते हैं तो limit x tends to 0- और इसे क्या करते हैं यहां से अलग-अलग कर लेते हैं तो limit break हो जाती है sign a plus 1 into x upon x हो जाएगा plus limit x tends to 0 sin x upon x हो जाएगा आप देखिए यहां पर limit x tends to 0 हो जाएगी यहां पर भी 1 करने के लिए क्या करेंगे a plus 1 से गुड़ा भाग करा दें ठीक है तो क्या हो जाएगा a plus 1 limit x tends to 0 यहां पर sign a plus 1 into x upon a plus 1 into x क्योंकि हमने a plus 1 से गुड़ा कराया और गुड़ा और गुड़ा करा देखा और इसकी value हमने 1 रख दी अब इसकी भी इसमें भी limit again इसकी value 1 हो जाएगी यानि a plus 2 बराबर यह हो जाएगा जो left hand limit होगी वो कितना हो जाएगा a plus 2 अब यहां से देखें आपको जो f0 कितना दिया होगा है f0 से question देखें तो दिया गया है c ठीक है अब देखें left hand limit और right hand limit और f0 तिनों बराबर हो जाएग पहले हम एक question left hand limit is equals to c यानि कि कितना left hand limit आपकी किती है a plus 2 is equals to c ठीक है तो यहां से यह एक question मिला या इसे छोड़ते हैं सबसे पहले हम क्या करते है right hand limit is equals to f0 रखते हैं तो right hand limit आपकी कितनी मिली थी right hand limit कितनी मिली थी आपको देखें right hand limit आपकी मिली थी half 1 by 2 यह नहीं कि तो 1 by 2 is equals to c हो जाएगा यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर c की value यहां पर c की value कितनी मिली थी कि B की वैलू नहीं मिले हैं, हमें A, B, C, तीनों के वैलू फाइन आउट करनी थी, ठीक है, तो देखते हैं, इसी function को पूरे सही से देखते हैं, तो क्या है, हमें हमें सब्सक्राइब कर देखे, उसके अलाम कोई भी वैल्यू हो सकती, क्योंको इसके अलाम इस function में कोई effect नहीं करेगा, तब तो define function होका, अगर B की वैल्यू 1, 2, 3, 4, 5, 6, कुछ भी रख दें, तो define function होका, लेकिन 0 नहीं होना चाहिए, इसके लिए लिख सकते हैं, जो B है, वो belong करता है, मतलब एक जो B है, वो real numbers है, बट उनमें से जो 0 है, वो नहीं है, मतलब यह जो B है, वो एक set है, जो R है, वो एक set है, real numbers का, बट 0 नहीं हो सकता, खाली, खाली 0 को हटा के, अगर 0 हटा दिया जा real numbers है, तो उसके अलाव है, यह एक ऐसा set होगा, real numbers का, लेकिन non-0 real numbers का set होगा है, तो वहाँ पर 0 नहीं होगा, तो A और B और C की values मिल गई, तो आज के लिए इतना ही, मिलेंगे कल next video में, आपसे request है कि आप लोग इस वीडियो को अपने दोस्तों के सब सेयर करें, आपको अच्छा लगा हो वीडियो, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पढ़ते रहें, दर पे रहें, सेफ रहें, जाहें